Hello dear students, आइए एक त्रिभुज की रचना करना सीखते हैं जबकि दो भुजाएं और उनके बीच में बनने वाला कोण हमें दिया गया हो। Construction of a triangle when two sides and an angle between them is given to us. तो बेटा हमें एक ऐसा triangle बनाना है जिसमें दो sides दी हुई हैं और उनके बीच का angle 60 डिग्री का दिया गया है angle. तो हम सबसे पहले एक रफ Construction कर लेंगे। triangle हमें पता है इस तरीके से होगा, तो आपने इसके नाम लिख लिए P, Q और R। अब यहाँ पे PQ 3 बनाना है मुझे, QR 5.5 और Q पे angle 60 डिग्री का है। जो पॉइंट बीच में लिखा होता है उसी पे angle बनता है ना। अब हम फाइनल Construction करते हैं। तो सबसे पहले आपने स्केल ले लिया, स्केल के ऊपर हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे 5.5 की। तो आपने स्केल से 0 से स्टार्ट किया और 5.5 तक मार्क कर दिया। देखिए इस तरीके से स्केल हटा दिया, लाइन का नाम रख दिया हमने QR और इसका मेजरमेंट कितना है 5.5। अब Q पर हमें 60 डिग्री का angle बनाना है, तो आप कंपास से भी बना सकते हैं, D से भी। D को सेट किया Q पे और 60 पर मार्क कर लिया। देखिए इस तरीके से D हटा दी और स्केल की हेल्प से आपने लाइन ड्रॉ कर दी। ये हो गया। सपोज इस लाइन का भी मैं नाम लिख देती हूँ X। अब मुझे Q पर एक ऐसी लाइन ड्रॉ करनी है जिससे PQ 3 centimetre बन जाए। तो आप फिर से स्केल लेंगे, कंपास लेंगे, कंपास को 0 पे रख कर 3 सेंटीमीटर खोल लेंगे। खोलने के बाद स्केल हटा के आप Q point पे ले आएंगे और देखिए इसको एक कट लगा देंगे। ये हटा दिया। अब जो पॉइंट हमें मिला है इसका नाम है हमारा है P। अब फिर से स्केल की हेल्प से बिल्कुल नीटली आप P से R को मिला देंगे। ये हो गया। अब जो जो हमने काम किया है उसको सब लिख देंगे यहाँ पे 60 डिग्री 3 सेंटीमीटर PQ और इसी तरीके से हमारा ये triangle रेडी हो गया। तो जो भी आपको इस तरीके की बाकी Construction दी गई होंगी हम इजीली उन्हें कर सकते हैं। Keep on learning, stay blessed.